हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में बताएंगे samarsebal का पाइप कैसे जॉइंट करें ताकि हमारा जो samarsebal है उसका पानी हमारे टैंक में भी जा सके और ये हमारा जो है घर के बाहर samarsebal है और हम यहाँ पर अपनी भैंस वैंस के लिए भी पानी भर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हमने जो है ये samarsebal को ऊपर उठा करके इसको घुमा दिया है। और दोस्तों जब आप इसको घुमाएं तो याद रखें इसके नीचे केबल होता है जो कि इसमें कटने का डर रहता है, तो इसके नीचे अच्छे तरीके से लकड़ी की फच्चर लगा दें। तो चलिए दोस्तों अब मैं एक इंची का विराज सॉकेट ढूंढता हूँ। ये मुझे विराज सॉकेट मिल गया है एक इंची का। इस पर टेफलॉन लगाएंगे अच्छी तरीके से। ये टेफलॉन भी मैंने ले लिया है। टेफलॉन को अच्छी तरीके से लगाएंगे, कंजूसी नहीं करेंगे टेफलॉन लगाने में। अब हमने टेफलॉन लगा दिया है। अब दोस्तों ये जो हमारा एक्स्ट्रा पाइप है ऊपर का, इसको भी काटेंगे और सबसे पहले ये जो हमारा एक इंची का निप्पल है इसको खोलेंगे। इसको याद रखें हमेशा इस तरीके से खोलें ताकि ये इस, इसका पाइप अंदर से टूट ना पाए। पैर का सहारा लगावें फ्लेंज पर। ये देखो दोस्तों अब मैंने पैर का सहारा लगा लिया है, ये ओपन हो गया है। इस तरीके से धीरे धीरे ऐसे ओपन करना है और दूसरी साइड में भी सहारा लगाना है। काफ़ी काफ़ी दफ़े ऐसा हो जाता है आप इसे खोलते हैं और नीचे से पाइप कट्टे देने टूट जाता है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। एक तरफ ही जोर लगाएं, दूसरी तरफ भी सहारा लगाएं। अब सॉल्वेंट ओपन करेंगे। ओपन करके अब इसको जो है हमारा जो ये एक इंची का विराज सॉकेट है इस पर लगाएंगे। ये हमने लगा दिया है। अब हम इसकी चूड़ी को लेवल से चढ़ाएंगे। ये हमने चढ़ा दी है। अब हम जो है इसको पेपरिंच की सहायता से टाइट करेंगे। टाइट सिर्फ इतना ही करना है जो कि हमारा पेपरिंच कहे हाथ को महसूस हो जाए कि टाइट हो चुका है। ये देखो दोस्तों हमें लगा कि टाइट हो गया है तो हमने इसको छोड़ दिया और इसकी चूड़ी ज़्यादा अंदर तक नहीं जानी चाहिए। अब क्या करेंगे दोस्तों, हम एक इंची की टी लगा, दो तरीके होते हैं, इस तरीके से भी वाल लगता है जैसे हमने टी लगाई है, लेकिन अब हम इसको सबसे पहले पाइप को काटेंगे। आज हम तुम्हें एक और हाइट ऊंची करने का तरीका बताएंगे। ये देखो दोस्तों हमने इसकी हाइट से इसको काट दिया है। ये देखो अब हम इसके लेवल से फिर से नीचे वाले को काटेंगे क्योंकि अभी थोड़ा और अंदाजे से ही काटा था, लेवल नहीं लगाया था।
ये भी हमने देखो काट दिया है। अब दोस्तों क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये जो हमारा केबल है वो ही सॉरी यूनियन है, यूनियन लगाएंगे। एक इंच की यूनियन लेंगे, ये हमारी एक इंच की यूनियन है, इसको प्रेस करेंगे। हर जो भी सॉकेट लगाओ उसको प्रेस करो ताकि वो जड़ तक पहुंच जाए। अब यूनियन हमने ले ली है, यूनियन को भी कट करेंगे। अब यूनियन को कट कर दिया है हमने, अब इसको जॉइंट करेंगे। अब दोस्तों जैसे हमने ये यूनियन लगा दी है, देखो दोस्तों, और इसको यूनियन को टाइट करेंगे, लूज नहीं रहे, नहीं तो पानी टपकेगा। ये जैसे अब यूनियन लगा दी है हमने, तो ये जो है जैसे samarsebal कभी ख़राब हो जाता है उसको खोलने का काम करेगी। अब दोस्तों हमने लगा दी है टी। अब इसकी ज-, अब इस टी को पक्का करेंगे, इसको पहले नापेंगे, मेजरिंग करेंगे। पाइप हमारा नीचे से सीधा होना चाहिए। ये अब हमने इंची टेप से माप के इस पाइप को कट करेंगे। ये पाइप भी हमने कट कर लिया है और देखो दोस्तों यूनियन में भी हमने सॉकेट लगा दिया है। अब लगाएंगे दोस्तों हम इस पर टी। अब टी कैसे लगानी है टी दोस्तों देख लो दोस्तों, टी जो लगानी है दोनों तरफ एक साथ सोलवेंट लगा के लगानी है, क्योंकि काफ़ी दोस्तों से ऐसा होता है पाइप टेढ़ा करते हैं, तो ऐसे में ज़्यादा टेढ़ा नहीं करना है। देखो मैं कैसे लगा रही हूँ, ये मैंने पहले टी लगा दी और थोड़ा सा अंदर तक दाब दिया। अब देखो इसको थोड़ी देर पकड़ के रखना है और फूंक मारनी है ताकि सेट हो जाए। देखो दोस्तों अब सेट हो चुका है। अभी हमने लगा दिया है निप्पल, ये लगा दिया है वाल। इस तरीके से करना है। तो सबसे पहले इसके जो निप्पल है, सबसे पहले इसमें पाइप लगाएंगे, इसे निप्पल को हटाएंगे क्योंकि निप्पल थोड़ा छोटा है। अब सोलवेंट लगाएंगे। दोस्तों याद रहे सोलवेंट जो लेवें यूपीवीसी लेवें, ये यूपीवीसी पाइप है। अब हम इस पाइप को कट करेंगे। ये, अ, कटिंग हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा ये samarsebal है तो वो थोड़े नीचे हाइट पर है, क्योंकि हमें इसी samarsebal से टप भरने हैं। ये जो ड्रम रखे हैं हमने पीछे। अब इसमें वाल लगाएंगे। वाल लगा दिया है, देख सकते हो। अब फिर इसमें पाइप लगाएंगे।
पाइप भी हमने लगा दिया है। अब इसको जो है हम, ये हमारी एल्बो लगेगी इस पर नब्बे डिग्री की, तो इसको कट करके हम इसमें एल्बो लगाएंगे। ये हमारी हाइट इतनी बहुत है बस। जी देखो दोस्तों, हमें टप की तरफ को इसका मुँह करना था, हमने जो है कर लिया है। अब हम जो है इस पाइप को भी पक्का करेंगे। ये देखो दोस्तों, हम इसे अपनी ज़रूरत के हिसाब से चाहे कट कर लेंगे जितना हमें चाहिए। तो दोस्तों हम थोड़ा आधा कट करेंगे पाइप को। अब ये हमारा काम हो गया है पूरा मुकम्मल, देख सकते हो दोस्तों। इस पर तो चाहे आप एल्बो लगा करके इससे एल्बो लगा के नीचे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको जो है आपने पक्का नहीं करना है ताकि ये एल्बो आप कभी भी हटा सकें। दोस्तों ये हमारी वीडियो हो गई है कंप्लीट। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में राय करें कि हमारी वीडियो कैसी लगी। अगर कुछ कमी हो तो भी बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। ओके बाय, धन्यवाद।